हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हो आप? प्यारे बच्चों, इस वीडियो में कक्षा सात का जो आज दिनांक उनतीस जुलाई 2021 का आपका सामाजिक ज्ञान में हमारा पर्यावरण, इसके अंदर तीसरा अध्याय है हमारी बदलती पृथ्वी, जिसके टॉपिक भाग एक पृथ्वी की गतियों के क्वेश्चन आए हैं। तो आज smile point three point में हम इनको करेंगे। पहला प्रश्न है, स्थल मंडलीय प्लेट किसे कहते हैं? इन प्लेटों के पृथ्वी के आंतरिक भाग में घूमने का क्या कारण है? उत्तर है, स्थल मंडल अनेक प्लेटों में विभाजित है, जिन्हें स्थलमंडलीय प्लेट कहते हैं। प्लेटों के घूमने के कारण पृथ्वी के अंदर पिघला हुआ मैग्मा एक वृत्तीय रूप में घूमता है और मैग्मा में होने वाली गतियों के कारण प्लेटें घूमती हैं। दूसरा है, पृथ्वी की कौन कौन सी गतियाँ किस भाग में लगती हैं? पृथ्वी की दो गतियाँ हैं। एक है घूर्णन गति, पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूमना घूर्णन कहलाता है, यानी कि ये पृथ्वी के अक्ष पर लगती है। दूसरा है परिक्रमण या परिभ्रमण गति, सूर्य के चारों ओर एक स्थिर कक्षा में पृथ्वी की गति को परिक्रमण गति कहते हैं, यानी कि ये सूर्य के चारों ओर लगती है। दूसरा, तीसरा प्रश्न है, अंतर्जनित बल के कारण उत्पन्न आकस्मिक गति से पृथ्वी पर क्या-क्या परिवर्तन होते हैं? अंतर्जनित बल कभी आकस्मिक गति उत्पन्न करते हैं, कभी धीमी गति उत्पन्न करते हैं। भूकंप एवं ज्वालामुखी आकस्मिक गति के कारण होते हैं। अगला प्रश्न है, बहिर्जनित बल द्वारा पृथ्वी पर होने वाले अपरदन व निक्षेपण के उदाहरण दीजिए। तो देखिए, अपरदन का मतलब क्या होता है कि जब मिट्टी पर पानी, जल, पवन और हिम, पानी, हवा और बर्फ जैसे घटकों के कारण ऊपर वाली जो मिट्टी खत्म हो जाती है, बह जाती है, उसे हम कह देते हैं अपरदन। अब है निक्षेपण। बाढ़ निक्षेपण का उदाहरण है बाढ़कृत मैदान का निर्माण। कभी-कभी नदी जब अपने तट से बाहर बहने लगती है, अपने किनारे तोड़कर बहने लगती है, जैसे आपने देखा होगा आजकल नहरें टूट जाती हैं, जब वो नदियां ऐसे टूट जाती हैं तो फलस्वरूप निकटवर्ती क्षेत्रों में बाढ़ आ जाती है। बाढ़ के कारण नदी तटों के निकटवर्ती क्षेत्रों में महीन मिट्टी और अन्य पदार्थों का निक्षेपण करती है, जिसे अवसाद कहते हैं। इससे समतल उपजाऊ बाढ़कृत मैदान का निर्माण होता है। पांचवा प्रश्न है, पृथ्वी पर ज्वालामुखी निकलने का क्या कारण है? उत्तर है, पृथ्वी के भूगर्भ में अत्यधिक तापमान होता है। यह उच्च तापमान वहां पाए जाने वाले रेडियोधर्मी पदार्थों के विघटन, रासायनिक प्रक्रमों तथा ऊपरी दबाव के कारण होता है। इस प्रकार अधिक गहराई पर पदार्थ पिघलने लगता है और भूतल के कमजोर भागों को तोड़कर बाहर निकल आता है, जिसके कारण ज्वालामुखी विस्फोट होता है। तो इस तरह से आज जो आपका smile 3.0 का क्लास सेवन्थ का वर्क आया कंप्लीट होता है। करके फटाफट टीचर को दिखाओ। Thank you.